Ghepan Ghat lake Himachal Pradesh के Lahual एंड spiti में सिचुएटेड है। जहाँ तक की बात करें चंद्रायन भागा रिवर की, चंद्रायन भागा रिवर में ये सबसे बड़ी ग्लेशियर लेक मानी जाती है। इस लेक का जो कैचमेंट एरिया है वो लगभग 50 स्क्वायर किलोमीटर के करीब करीब का है और यहाँ पे ग्लेशियर्स जो है बहुत ज़्यादा है और इन ग्लेशियर्स के द्वारा कॉन्टीन्यूसली इस लेक को फीड किया जा रहा है। डाउनस्ट्रीम के एनालिसिस की बात करें तो डाउनस्ट्रीम में हम नंबर ऑफ स्ट्रक्चर्स को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे कि कितने स्ट्रक्चर्स डैमेज हो सकते हैं, एग्रीकल्चर लैंड, हॉर्टिकल्चर लैंड कितनी हमारी डैमेज हो सकती है अगर ये लेक आउटब्रीच होती है तो। अगर लेक के एनालिसिस की बात करें तो लेक के हम ओवरव्यू देखना चाहेंगे कि कब कब इस लेक का एरिया कितना था, इसकी डेप्थ कितनी रही है, इसकी लेंथ कितनी इंक्रीज़ हुई और विड्थ कितनी इंक्रीज़ हुई है। बाय वन स्टार्ट करते हैं। तो इनिशियल जो ईयर है 2001, 2001 में ये लगभग 36 हेक्टर के एरिया में फैली हुई थी और ये लीनियर स्ट्रेच की बात करें तो 1200 मीटर के करीब इसकी लेंथ थी और इसकी विड्थ 288 मीटर के करीब करीब इस सेक्शन में अगर हम सेंटर की बात करें तो यहाँ पे 288 के मीटर के करीब इसकी विड्थ है। वहीं की इसकी डेप्थ की बात करें तो डेप्थ इसकी 2 मीटर के करीब करीब है, जो कि हम इस डाटा के थ्रू एनालिसिस कर पा रहे हैं। वहीं पे अगर हम 2010 की बात करें तो ये जो कैचमेंट है, कैचमेंट लगभग डबल हो गया है। पहले 2001 में 36 हेक्टेयर के करीब था और 2010 में 68 हेक्टेयर के करीब करीब इसका एरिया जो है वो इंक्रीज़ हो गया। वहीं पे 2001 में इसकी लेंथ 1210 मीटर थी, जो कि 2010 में 1785 मीटर के करीब करीब हो गई। विड्थ की बात करें तो 2001 में विड्थ 288 मीटर के करीब थी। वहीं पे ये विड्थ जो 2010 में है 348 मीटर के करीब होगी। अगर हम इसमें थोड़ा सा अपर एरिया की ओर को जाए लेक के, तो यहाँ पे विड्थ जो आप देखें तो ये विड्थ लगभग 533 मीटर के करीब करीब होगी, यानी कि आधा किलोमीटर के करीब करीब इसकी जो विड्थ है वो इंक्रीज़ हो गई। अगर लेक के डेप्थ की बात करें हम तो डेप्थ अगर यहाँ पे देखें जहाँ पे इसका एग्जिट पॉइंट है, जहाँ पे पानी रिलीज़ हो रहा है, तो वो लगभग एलिवेशन में 4094 मीटर पे रिलीज़ हो रहा है। और इस लेक की जो डेप्थ है वो वेरी कर रही है अलग-अलग पॉइंट पे अलग-अलग। जैसे कि हम टॉप बॉटम टू टॉप चले तो बॉटम में आपका जो है 2 से 3 मीटर के करीब करीब ही जो डेप्थ रह रही है रिवर की। यहाँ पे देखिए फोर्टी हंड्रेड मीटर है और यहाँ पे 4096 मीटर है। तो यहाँ लगभग चार मीटर के करीब करीब की जो इसकी डेप्थ है वो है और ये स्लाइटली जो डेप्थ है वो आपकी बढ़ती जाएगी जैसे जैसे हम ऊपर को जा रहे हैं और ये जो डेप्थ है यहाँ से आपकी और ज़्यादा डेप्थ हो रही है लेक की। और 37 मीटर के करीब करीब अगर आप देखें तो इस पॉइंट पे 37 मीटर के करीब करीब डेप्थ है और यहाँ से अगर आगे को बढ़ते जाए तो आपकी जो ये डेप्थ है ये थोड़ी कम होती जा रही है। तो यानी कि हमारी जो डेप्थ है मेजर, वो डेप्थ यहाँ पे है। ये इस डेप्थ का जो लेक का है वो सेंटर पॉइंट माना जा सकता है एज ए डेप्थ। 2010 में जो एरिया लेक का 68 हेक्टेयर के करीब था, वही आपका 2019 में 97.5 हेक्टेयर के करीब हो गया, लगभग 100 हेक्टेयर के करीब वो एरिया इंक्रीज़ हो गया। अगर विड्थ बात करें हम 2010 में 348 मीटर थी और ये जो विड्थ है 2019 में 360 मीटर के करीब करीब यहाँ पे एरिया जो है वो इंक्रीज़ हो गया। वहीं पे अगर हम लेक के जहाँ पे डेप्थ सबसे ज़्यादा है वहाँ की विड्थ की बात करें तो 2010 में 533 मीटर के करीब थी, वहीं पे ये 2019 में पाँच मीटर के करीब करीब जो विड्थ है वो इंक्रीज़ हो गई। अगर हम इसके डेप्थ की बात करें तो इनिशियली अगर आप पहले देखें तो शायद दो मीटर के करीब करीब यहाँ पे स्टार्टिंग में अगर हम बात करें तो दो मीटर के करीब डेप्थ थी, जो कि अब स्लाइटली इंक्रीज़ हो गई है। अब चार मीटर के करीब करीब यहाँ पे डेप्थ है इसकी, तीन चार चार के करीब हमारी डेप्थ रह रही है। और जब हम इस पॉइंट तक पहुँचते हैं तो ये लगभग सेम ही हमारी रह रही है, चार पाँच मीटर के करीब करीब वेरिएशन है, हल्का सा इसमें वेरिएशन आ रहा है। जब इस पॉइंट पे हम पहुँच जाते हैं तो यहाँ पे आपकी तीस मीटर के करीब करीब जो डेप्थ है वो रहती है। और ऐसे ही आप जब यहाँ से ऊपर को चढ़ना शुरू करते हो तो यहाँ पे आपकी जो डेप्थ है वो धीरे धीरे रिड्यूस होनी शुरू हो जाती है। यानी कि यहाँ से अगर आप देखें ऊपर की ओर को तो लगभग यहाँ पे 20 से 30 के करीब करीब मीटर में जो हमारी डेप्थ है लेक की वो रह रही है। अब यहाँ से अगर आप बात करें तो 18 मीटर के करीब करीब हमारी जो डेप्थ है वो रह रही है। और ऊपर को आते हुए यहाँ पे अगर इस सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे वही चार पाँच मीटर के करीब करीब हमारे जो डेप्थ है वो रह रही है। अगर इसके कैचमेंट की बात करें तो इस कैचमेंट में हमारे पास बहुत ही कम गुंजाइश है कि कोई नेचुरल लेक फॉर्मुलेट हो पाए, क्योंकि ये वैली जो है काफ़ी ब्रॉड है। अगर आप यहाँ पे भी देखें तो काफ़ी ब्रॉड ब्रॉड वैली है, ये लगभग 300 मीटर के करीब करीब इसकी जो विड्थ है वो है। तो यहाँ पे पानी का फ्लो रुकना थोड़ा सा कम पॉसिबल लग रहा है। हालांकि अगर कोई ग्लेशियर यहाँ पे आ जाता है और ब्लॉक कर देता है तो ये पॉसिबिलिटी ज़रूर रहेगी। अगर हम इस लेक की बात करें तो इस लेक में दो जगह से जो ज़्यादा चांसेस है कि पानी पे जो ग्लेशियर आ सकता है वो एक ये वाला पॉइंट है जो कि आपके इसके राइट बैंक में देख सकते हैं लेक के।
और दूसरा इस पॉइंट पे जो कि आपका थोड़ा सा डाउन स्ट्रीम है लेक की, यहाँ पे ग्लेशियर आ सकता है और इसका वॉल्यूम जो है सडनली इंक्रीज हो सकता है। अगर यहाँ पे कोई डिज़ास्टर होता है तो इस केस में सबसे पहले जो फर्स्ट जो हिट होगा वो sisu होगा।
यहाँ पे ठीक नीचे अगर बात करें तो यहाँ पे दोनों एजेस पे जो ये पानी आ रहा है तो इनके दोनों एज पे डैमेज होने के चांसेस है। यहाँ पे रोड है जो ये ये डैमेज होगी, प्लस ये कुछ एक सेटलमेंट। इसके ठीक नीचे अगर पानी की बात करें तो फोर्स में सामने आएगा, सामने ये कुछ एग्रीकल्चर लैंड है जो डैमेज होंगे। फिर यहाँ से डैमेज होते हुए पानी को वापस को हटेगा जो कि हेलीपैड है। इस हेलीपैड को डैमेज करता हुआ पॉन्ड जो है वो ब्लास्ट करेगा और फिर से ये जितने भी हमारे यहाँ पे कुछ एक सेटलमेंट्स है ये सारी की सारी डैमेज होगी। फिर पानी कुछ पीछे को हटेगा, पीछे हटने पे सब स्टेशन एक रास्ते में आएगा, ये सब स्टेशन भी डैमेज होगा। कुछ ग्रीन कवर पोर्शन है, ये ग्रीन कवर भी, प्लस यहाँ पे एग्रीकल्चर लैंड और कुछ सेटलमेंट है, ये डैमेज होगी। फिर यहाँ से ठीक पीछे एक ब्रिज है जो डैमेज होगा और ये वाली सेटलमेंट्स जो डैमेज होने के चांसेस हैं। इन दोनों बैंक्स पे कुछ एक टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से हट्स है, तो ये हट्स को भी डैमेज होने का चांसेस है। अब यहाँ से डाउनस्ट्रीम को जब पानी जाएगा तो ये एग्रीकल्चर लैंड प्लस यहाँ पे कुछ एक एग्रीकल्चर लैंड है वो डैमेज होते हुए आगे को जाएगा। इससे ठीक नीचे जो सबसे पहले डैमेज होगा तो वो मुलिंग ब्रिज को होगा। तो ये वाला जो एक ब्रिज है ये डैमेज होते हुए आगे को जब रिवर बढ़ेगी तो उसके बाद लगभग 19 किलोमीटर का जो डिस्टेंस होगा वो तय करने के बाद जो यहाँ पे राइट बैंक पे जो रहेगा चंद्रा के, वहाँ पे हमारी जो ये सेटलमेंट्स है ये डैमेज होगी, क्योंकि यहाँ पे ये ऑलरेडी डेपोजिशन जो है रिवर का उस पोर्शन में बनी है। फिर जो तांदी का ब्रिज है जो कनेक्ट कर रहा है रोड को, वो डैमेज करेगा और डैमेज होने के बाद ठीक थोड़ा सा पानी पीछे को हटेगा जहाँ पे ये कुछ एक सेटलमेंट्स है जो कि भागा के लेफ्ट बैंक पे है, वो डैमेज होगी। फिर जब जहाँ पे चंद्र और भागा दोनों मिल जाती है वहाँ चंद्रभागा आगे को चलेगी, तो वहाँ पे ये जो रिवर बेड पे ठीक सेटलमेंट्स है, कुछ एक हॉर्टिकल्चर एक्टिविटीज है, ये सारा डैमेज होते हुए रिवर आगे को चलेगी। कुछ यहाँ पे सेटलमेंट्स आप देख सकते हैं जो कि कुछ टैंक है, लिफ्ट इरिगेशन के लिए है या किस चीज पर्पज के लिए बना है, तो वो डैमेज होगा, एग्रीकल्चर लैंड डैमेज होते हुए आगे को जाएगी। तांदी के बाद जोबरंग विलेज आएगी, वो आपका रिवर बेड के बिल्कुल नजदीक है। यहाँ पे जोबरंग ब्रिज है, वो भी डैमेज होगा, प्लस एग्रीकल्चर लैंड यहाँ पे सबसे ज्यादा डैमेज होगी। तो यही जोबरंग विलेज है जहाँ पे सबसे ज्यादा एग्रीकल्चर सेक्टर को डैमेज होगा। ठीक इसके नीचे नेक्स्ट विलेज थिरोट है। थिरोट में सेटलमेंट एज वेल एज यहाँ पे एग्रीकल्चर लैंड दोनों है, तो जो डैमेज होगी। और यहाँ पे कुछ एक घर जो फर्स्ट इंस्टेंट में हिट होंगे वो यहाँ पे है, उसके बाद थोड़ा सा लोकल नाला है, उस नाले के बाद यहाँ पे हिट होगा। फिर एक ब्रिज आ जाता है जो ब्रिज थिरोट का है, इसको डैमेज करते हुए पानी आगे को बढ़ेगा और ये जो फ्लैश फ्लड है ये नेक्स्ट जा पहुंचेगी किशोरी विलेज पे। किशोरी विलेज पे एक ब्रिज है, उस ब्रिज को डैमेज करते हुए कुछ एक हॉर्टिकल्चर का पोर्शन को डैमेज करेगा और फिर आगे पानी जहाँ पे फ्लड पहुंचेगी वो कुकुमसेरी विलेज होगा। कुकुमसेरी के राइट बैंक पे चंद्रभागा के हॉर्टिकल्चर एक्टिविटीज है, कुछ ग्रीन कवर पोर्शन है, वो डैमेज होगा। और फिर जो लास्ट एनालिसिस हमने किया है लगभग 50 किलोमीटर के करीब करीब पे, वहाँ पे उदयपुर आ जाता है। उदयपुर के राइट और लेफ्ट दोनों बैंक पे डैमेज होगा। यहाँ पे एक पैदल चलने के लिए ब्रिज बना है तो वो डैमेज होगा। साथ में हेलीपैड जो कि बिल्कुल ही रिवर बेड पे दिख रहा है वो, और प्लस कुछ एक सेटलमेंट्स है, टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से है, हट्स है, तो वो भी डैमेज होगी। फिर ठीक आगे जाके यहाँ पे सेटलमेंट्स भी है, हॉर्टिकल्चर लैंड भी है, और अगर चंद्रभागा के राइट बैंक पे बात करें तो यहाँ इस एज पे भी कुछ एक सेटलमेंट्स है जो डैमेज होगी। और फिर ठीक यहाँ पे नीचे ये ब्रिज है जो उदयपुर का ब्रिज है, ये ब्रिज को हिट करते हुए, ये एग्रीकल्चर को लैंड को हिट करते हुए, हॉर्टिकल्चर लैंड को हिट करते हुए पानी और नीचे को चला जाएगा। तो यहाँ पे जो लास्ट ब्रिज जो हमने एनालिसिस किया है वो ये ब्रिज आएगा। अगर हम मिटिगेशन की बात करते हैं तो ठीक नीचे से ऊपर को चलना शुरू करते हैं। तो मिटिगेशन मेजर्स में हम बात करें तो उदयपुर सबसे पहले जो नीचे लास्ट में आता है, वहाँ से हम रिवर्स ऑर्डर में अब ऊपर को चलेंगे। तो यहाँ पे जो मिटिगेशन मेजर्स है, हेलीपैड को रिलोकेट करने की ज़रूरत है, इस पोर्शन को हिट होगा ही होगा। और यहाँ पे हमें ठीक हेलीपैड के पीछे से एक चैनलाइजेशन वर्क करना होगा, मिटिगेशन वर्क करना होगा, ताकि पानी जो है उदयपुर का जो एरिया है वहाँ पे हिट ना करें। ठीक इसके ऑपोजिट दूसरा हमारे पास यहाँ पे कुछ सेटलमेंट का एरिया है, जहाँ पे हमें इस तरीके से लगभग जो सर्कल है, आधा हाफ सर्कल रहेगा, उस के बेसिस पे हमें यहाँ पे मिटिगेशन वर्क करना होगा, ताकि जब भी पानी ऊपर से आए तो वो इस एरिया में आए तो यहाँ से होते हुए इस दीवार को हिट करेगा तो उतना ज़्यादा डैमेज नहीं होगा और यहाँ से सीधा आगे को निकल जाए। तो हम यहाँ से थोड़ा सा लाइफ जो लॉस है उसके चांसेस को रिड्यूस रिड्यूस कर सकते हैं। ठीक इसके ऊपर थिरोट है, थिरोट में यहाँ पे मिटिगेशन वर्क करने की ज़रूरत है। जो मिटिगेशन वर्क है थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रेच रहेगा ताकि हमारा जो पानी है वो इस शेप में आएगा। तो यहाँ से जब हिट करते हुए इस दीवार को हिट करते हुए पानी आगे को निकल जाएगा, तो हमारी ये सेटलमेंट है जो काफ़ी हद तक सेफ हो जाएगी।
अब ठीक इससे ऊपर जो नेक्स्ट आ जाता है वो जोबरंग आ जाता है। जोबरंग में आपका एग्रीकल्चर एक्टिविटी सबसे ज़्यादा है और यहाँ पे कुछ एक सेटलमेंट्स है जहाँ पे पानी के जो चांसेस है डाइवर्ट होने को, वो इस पोर्शन से डाइवर्ट होगा और यहाँ से होते हुए इस पोर्शन को हिट कर सकता है। तो हमें यहाँ पीछे से ही पानी को डाइवर्जन को जो है वो रोकना होगा ताकि पानी एक साइड को निकले और यहाँ से पानी का फ्लो को चेंज करना होगा। अब इससे ऊपर अगर बात करें तो इससे ऊपर हमारा आ जाता है तांदी। तांदी में अगर हम मिटिगेशन वर्क की बात करें तो हमारे पास जो ये राइट बैंक है, राइट बैंक में चंद्रा के और लेफ्ट बैंक बागा का, यहाँ पे इतने मिटिगेशन वर्क जो है वो करने की ज़रूरत है ताकि ये सेटलमेंट्स हमारी सेफ रह पाए। तो ये दोनों ही केसेस में हो जाएगा, चंद्रा और बागा दोनों में अगर कभी भी फ्लड आती है तो ये वाली सेटलमेंट हमारी सेफ रहेगी। अब sisu की बात करें तो sisu में ये हेलीपैड है तो इसे रिलोकेट करने की ज़रूरत है। और मिटिगेशन वर्क की बात करें तो मिटिगेशन वर्क जो है हमें मेनली बोथ जो ऊपर से लेक का पानी आ रहा है डाउन स्ट्रीम पे, तो दोनों साइड पे मिटिगेशन वर्क करने की ज़रूरत है, तो लेफ्ट और राइट। तो यहाँ पे दोनों साइड में हमें मिटिगेशन वर्क करने की ज़रूरत है ताकि जो पानी है वो इस पोर्शन को हिट ना कर पाए।
Gepang lake के ऊपर से हम मिटिगेशन मेजर्स को स्टार्ट करते हैं कि कब क्या मेजर्स हमें करने चाहिए। तो अगर हम टॉप से बात करें तो टॉप पे हमारे छोटे मिटिगेशन जो चेक डैम्स है वो लगने चाहिए, क्योंकि इसका रीज़न ये है कि अगर हम बड़ा चेक डैम करेंगे वो वैसे भी उसकी कैपेसिटी को नहीं झेल पाएगा। तो इस वजह से उसके फोर्स को ना झेल पाने की वजह से हम यहाँ पे छोटा चेक डैम बनाएंगे ताकि जो हमारे सिल्ट्स जो उसके साथ आएगा वो यहाँ पे रुक जाए। और उसके बाद ठीक नीचे हम लगभग यहाँ से कोई तीन सौ चार सौ मीटर पे एक और चेक डैम प्रपोज करेंगे, जिस चेक डैम की वजह से जो वॉल्यूम है जो ऊपर से आ रहा होगा सडनली वो थोड़ा सा यहाँ पे कुछ वॉल्यूम रुक जाएगा जो होल्ड होगा। और उसके बाद यहाँ से ठीक नीचे फिर एक और चेक डैम हम करेंगे प्रपोज। इस चेक डैम को इसलिए प्रपोज करेंगे क्योंकि सिल्ट जो है हमारे पास, जो सिल्ट की रेशो है वो ज़्यादा आएगी और वो पानी भी यहाँ पे होल्ड हो जाएगा। तो इससे चेक डैम से थोड़ा पानी रुकेगा और जो सिल्ट है वो हमारी यहाँ पे होल्ड हो जाएगी। और उसके बाद जो हमारी दोनों ओर को हमने रिवर के लेफ्ट और राइट बैंक में रिटेनिंग वॉल्स प्रपोज की है तो वो थोड़ा सा स्टेबल रहेगी। इससे हमारा जो रिलीफ का जो काम है वो ईज़िली हो सकता है, थोड़े से टाइम हमें मिल जाएगा रेस्क्यू के लिए। अदरवाइज़ अगर ये चेक डैम नहीं होगी तो जो पानी का स्पीड है वो बहुत तेज़ी से आएगी और संभलने का टाइम किसी को भी नहीं मिलेगा। तो ये एक ओवरव्यू था GIS analysis के थ्रू, जिसमें हम एनालिसिस करने की कोशिश की है कि क्या लॉसेस हो सकते हैं, किन किन एरियाज़ में लॉसेस हो सकते हैं और कितना लॉस हो सकता है और मिटिगेशन मेजर्स हम क्या उस पर ले सकते हैं। तो ये एक GIS analysis है, काफ़ी हद तक इसको हम बिल्कुल स्ट्रिक्ट नहीं कह सकते, पर ये अवेलेबिलिटी जो हमारे पास डाटा है उसके बेसिस पे हमने एक एनालिसिस किया है ताकि लोगों को जो है बचने का टाइम मिल पाए। इसके अलावा अगर हम वॉल्यूम की बात करें कि कितना है लेक की, वो दो किलोमीटर के करीब हमने यहाँ पे रखी है। विड्थ इसकी ऑन एन एवरेज, क्योंकि कई जगह 500 है, कई जगह 250 है, तो उसको हमने 200 मीटर के करीब करीब रखा है। डेप्थ भी हमारी वेरी कर रही है, चार मीटर दो मीटर से लेके तीस मीटर तक के करीब करीब हमारी डेप्थ है, तो इसको 12 मीटर के करीब करीब एवरेज एक रखा है। इसमें कोई ज़्यादा डेप्थ में कैलकुलेशन नहीं की गई है, पर एक सरसरी सी कैलकुलेशन है ताकि हम वॉल्यूम को निकाल पाए।
अगर हम टोटल डैमेज की बात करें तो लगभग दो सौ तिरासी जो बिल्टअप है वो डैमेज होगा। इसका जो एरिया आएगा वो तेईस हेक्टेयर के करीब करीब होगा। अठारह ब्रिजेस है जो डैमेज हो सकते हैं। 55 एग्रीकल्चर साइट्स है अलग अलग लोकेशंस पे जिनका एरिया लगभग 250 हेक्टेयर के करीब है, वो डैमेज हो सकता है। दो हेलीपैड जो डैमेज होंगे। ग्रीन कवर का जो पोर्शन है वो चार जगहों पे है जहां पे डैमेज होने के चांसेस है, लगभग 38 हेक्टेयर के करीब करीब एरिया रहेगा। एक पॉन्ड है जो डैमेज होगा और ओपन एरिया डिफरेंट लोकेशंस पे है जो 83 के करीब करीब नंबर्स में है और लगभग 900 हेक्टेयर के करीब उसका एरिया रहेगा। जो रोड की बात करें तो रोड हमारे 11 किलोमीटर का जो स्ट्रेच रहेगा वो डैमेज होने के चांसेस हैं। तो ये हमारा ओवरऑल डैमेज है जो कि पॉसिबल डैमेज है, जो हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि होगा ही होगा।